अब हम आते हैं इस साल के winter action plan पे 15 point winter action plan है पहला point है कि हमने 13 hot spots identify किया है जहां pollution ज्यादा होता है हर hot spot के लिए special action plan बनाया गया है और उसके लिए एक war room बनाया गया है 13 special teams बनाई गई है और वहाँ पे pollution को down रखने के लिए special focus किया जाएगा दिली में पराली जलाने को कम करने के लिए पूसा द्वारा बनाया गया bio decomposer पिछले तीन सालों से हम इस्तिमाल कर रहे हैं उसके नतीजे काफी अच्छे आये हैं पिछले साल हमने 4400 एकड में बायो डिकंपोजर का इस्तिमाल किया था इस साल 5000 एकड में बायो डिकंपोजर का इस्तिमाल किया जाएगा dust pollution को कम करने के लिए कई सारे steps उठाए हैं एक तो यह जो construction sites हैं उन construction sites पे निगरानी रखने के लिए special teams बनाए गई हैं 591 team है 500 square meter से ज्यादा से ज्यादा निर्मान sites वाले dust control करने के लिए उनको web portal पे register करना पड़ेगा और 5000 square meter से ज्यादा का अगर कोई construction site है तो उन्हें anti-smoke gun लगाना अनिवारे होगा सडकों पे भी जो सफाई करते टाइम धूल उड़ती है उसके लिए 82 road mechanical road swiping machines लगाई गई है 530 water sprinkling machine लगाई गई है और 258 anti-smoke gun सडकों के उपर चलेंगी winter के दौरान जो vehicle से pollution होता है उसको control करने के लिए puc certificates की जाच करने के लिए और 10 साल से पुराने diesel vehicle और 15 साल से पुराने petrol vehicles को प्रतिबंद के compliance के लिए 385 teams का teams गठित की गई है जो congested areas जहां traffic ज्यादा रहता है वहाँ पर vehicle खड़ा हो जाता है और vehicle खड़ा होके वहाँ पर pollution करता है ऐसे 90 सडकों की पहचान की गई है और वहाँ पर alternate routes provide करे जाएंगे उसको प्रचारित किया जाएगा कि आप इसको avoid की इस सडक को आप यहां से निकल सकते हैं खुले में कूडा जलाने पर प्रतिबंध है और 611 team का गठन किया गया है जो इसके उपर निगरानी रखेंगी मैंने जैसे कहा कि 1727 industrial units है registered जो कि अब PNG non-polluting fuel का इस्तेमाल कर रही है इसकी निगरानी के लिए 66 team का गठन किया गया है एक green war room बनाया गया 24 घंटे जिसके जरीए निगरानी रखी जाएगी ग्रीन डेली एप जो launch किया गया था उसका बड़ा successful response रहा है तीन साल पहले launch किया गया था इसमें लगबग 70,000 शिकायते आई जिसमें से 90% 63,000 शिकायतों का निप्टारा कर दिया गया है हम दिली के लो किसी भी तरह की अगर दिली में production करती हुई activity दिखाई दे उसको इस app पे भेजे हम उस पे तुरंत करवाई करेंगे real time source apportionment study IIT Delhi और DPCC के साथ की जा रही है और उसके लिए Rouse Avenue में सरवोदे बाल विदेले में एक सुपर साइट बनाए गई है उसके जो data है उसके साथ उसको इस्तिमाल करके हम जगे जगे एक focused तरीके से action बना कर पाएंगे पटाकों के उपर फिर से इसल प्रतिबंद लगाया गया है और green cover बढ़ाने के लिए total एक करोड से ज्यादा नए पौधे लगाए जाएंगे जिसमें से 52 लाख पौधे दिल्ली सरकार लगाएगी इको वेस्ट के लिए इवेस्ट के लिए बीस एकड़ जमीन पे होलंबी कला में एक इवेस्ट पार्क बनाया जा रहा है और उसमें तेजी गती तेज लाने के लिए consultant के नियुक्ति कर दी गई है जन जागरुकता अभियान चलाया जाएगा जिसमें रन अगेंस्ट पॉलूशन, रेड लाइट ओन, गाड़ी ओफ ये सब कैम्पेंज चलाया जाएंगे पॉलूशन कोई boundaries नहीं देखता हर्याना की हावा इधर दिल्ली आती है दिल्ली की हावा यूपी जाती है तो आसपास के सभी स्टेट्स के साथ मिलके हमारी कोशिश है कि हम पॉलूशन की गतिविधियों, पॉलूशन को कम करें इसमें Central CAQM जो है उसके साथ भी मिलके Center for Science and Environment का डेटा बताता है कि दिल्ली में जो पॉलूशन है वो 31% दिल्ली के Internal Sources की वज़े से है और 69% जो है वो बाहर के Sources की वज़े से है तो बाहर के आसपास के स्टेट्स से हमारी अपील है कि जितने दिल्ली में वहिकल जाते हैं वो CNG के उपर करें दिल्ली में आसपास के जो एरियाज हैं दिल्ली के NCR के एरियाज हैं वहाँ पर polluting fuel वाली industries को PNG में shift किया जाए इंट भटे वाले जो हैं इंट भटे को zigzag technique होती है जिसमें pollution नहीं होता उस पर shift किया जाए 24 घंटे बिजली अगर होगी NCR में तो desert generator की जरूट नहीं पड़ेगी वो भी किया जाएं NCR area के अंदर भी पटाक्यों के ओपर पूर्ण प्रतिबंद होना चाहिए और जो ग्रैप है आखरी point ग्रैप को पूरी शिद्दत के साथ लागू किया जाएगा अब ग्रैप में CAQM के जरीए और central government के अन्य agencies के जरीए तीन दिन बाद का वो पता चल जाता है यह पूर वानुमान forecast होता है तो उसके basis पे ग्रैप को लागू किया जाता है जिससे की pollution को पहले से control किया जा सके